ये छोटी सी दिखने वाली चीज़ बड़ी कमाल की है। इसके फ़ायदे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। दस रुपए में मिलती है लेकिन पूरे साल भर चलती है। हमारी पूरी बॉडी को ये चमकाती है, हमारी स्किन को टाइट और ब्राइट बनाती है, झुर्रियों को मिटाती है, क्योंकि इसमें एस्ट्रोजन प्रॉपर्टी पाई जाती है जो स्किन में कसाव लाती है और स्किन को टाइट बनाती है, टैनिंग को मिटाती है। इसका हम एक फेस पैक बनाएंगे, उसमें हमें इसका किस प्रकार से यूज़ करना है वो देखेंगे। कई सारी हेल्थ इश्यूज़ भी सॉल्व करती है। अलग अलग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में इसका हमें किस प्रकार से यूज़ करना है वो भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये चीज़ है फिटकरी, इसे अलम के नाम से जाना जाता है या फिर मराठी में इसे तुरटी कहा जाता है। इसमें ढेर सारे औषधीय गुण पाए जाते हैं। एस्ट्रोजन के साथ साथ इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं जो हमारी बॉडी की सूजन जो होती है उसे मिटाने में बेहद फ़ायदेमंद होती है। इसके साथ ही एंटी ट्राइकोमोनस गुण होता है, मतलब हमारे स्किन रिलेटेड जो भी इन्फेक्शन होता है उसे मिटाने में इसके बेहद बेस्ट रिजल्ट मिलते हैं। जैसे कि पिंपल्स होते हैं या फिर दांत, खाज, खुजली, चर्म रोग होता है, उसे मिटाने में भी इसके अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। इसका यूज़ किस प्रकार से करना है वो तो हम आगे देखेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये चीज़ इतनी सस्ती मिलती है तो क्यों ना हम हमेशा इसे बाथरूम में रखते हैं, तो इसके हमें काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स मिलते हैं। कौन से मिलते हैं वो भी देख लेते हैं। फिटकरी को हम बाथरूम में रख लेंगे तो जैसे भी आप नहाने जाते हैं तो एक बकेट पानी में इसके चार पांच फेर घुमा लेने हैं और इस पानी से अगर आप नहाते हैं तो आपके बॉडी पर जो भी इचिंग होती है या फिर सूजन होती है उसे मिटाने में, आपके जो भी चर्म रोग है, दांत, खाज, खुजली है, उसे मिटाने में भी इसके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे कुछ दिनों में ही। आप जब भी नहाते हैं तो आपके एडियो में फटी एडियो की परेशानी है तो आपके एडियो में इसे रगड़ लेते हैं, इसे गीला कर लेना है और हमारी बॉडी तो नहाते वक्त गीली होती है तो दो तीन टाइम अगर दो तीन फेर आप एडियो में इसे घुमा लेते हैं तो आपको कभी भी फटी एडियो की परेशानी नहीं आएगी। आपके अंडरआर्म्स से अगर बदबू आती है तो उसके लिए आप जब भी नहाते हैं तो अंडरआर्म्स में फिटकरी के चार पाँच फेर घुमा लेना है। बदबू जो होती है पसीने से होती है, पसीना आता है तो वो बदबू आती है, लेकिन इसमें ढेर सारे ऐसे औषधीय गुण होते हैं जो बदबू मिटाने में बेहद बेस्ट रिजल्ट देती है। हम कई सारे ऐसे डिओड्रेंट का यूज़ करते हैं लेकिन वो काफ़ी महंगे होते हैं। ये बिल्कुल सस्ती चीज़ है। इसका अगर हम नेचुरली यूज़ करते हैं, नेचुरल होने के कारण हमें इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। जो डिओड्रेंट हम यूज़ करते हैं तो हमारे अंडरआर्म्स को वो काला बनाने का काम करते हैं। इसमें ढेर सारे केमिकल्स होते हैं जिसके कई सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं, लेकिन ये चीज़ बिल्कुल नेचुरल है तो इसी का हमें यूज़ करना है। आप कहीं बाहर घूम कर आते हैं और जैसे भी शूज़ निकालते हैं तो पैरों से बदबू आती है, पसीने की बदबू। इसे मिटाने में भी हमें फिटकरी के अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। जब भी आप नहाते हैं तो आपके पैरों में गीला फिटकरी को अच्छे से रगड़ लेते हैं, दो तीन फेर पैरों में घुमा लेते हैं तो आपके पैरों से बदबू नहीं आएगी।
ये हमारे पूरे बॉडी को चमकाने में हेल्प करती है। घुटनों में अगर कालापन है तो वहाँ पर रगड़ लेना है। कुछ दिनों में ही आपका बॉडी का कालापन कम करने में अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। आपकी कोहनी में कालापन है तो उस पर भी आपको गीला फिटकरी कर लेना है और अच्छे से मसल लेना है, रगड़ लेना है, तो उससे भी ये कोहनी का कालापन कम करने में भी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। अब देखते हैं कि हमें फेस पैक किस प्रकार से बनाना है जो हमारी झुर्रियों को मिटाने में हेल्प करेगा। फेस पैक बनाने से पहले एक इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आपके चेहरे पर अगर झुर्रियाँ नहीं है, कोई भी दाग नहीं है, फिर भी आप ये फेस पैक वीक में एक दिन लगाते हैं तो फ्यूचर में आपको स्किन रिलेटेड कोई भी इश्यूज नहीं होंगे। अब बनाते हैं फेस पैक। फेस पैक बनाने के लिए एक बाउल लेना है और उसमें हमें एक स्पून चावल का आटा ऐड कर देना है। एक स्पून शहद ऐड करेंगे और इसमें हमें बिल्कुल दो चुटकी फिटकरी की पाउडर ऐड कर देनी है। पाउडर हमें घर में बना लेनी है। जो भी फिटकरी के टुकड़े होते हैं वो हमें अच्छे से कूट लेने हैं, पीस लेने हैं और उसकी पाउडर हमें पहले छान लेनी है, छलनी की मदद से छान लेना है। अगर आप इसे छानते नहीं तो ये दरदरी रहती है तो हमारे स्किन पर इसका इन्फेक्शन हो हो सकता है, इसलिए आपको इसे छानना मस्ट है। दो चुटकी फिटकरी का पाउडर हम इसमें ऐड कर देंगे। दो पिंच हमें कस्तूरी हल्दी ऐड करना है। मेरे पास कस्तूरी हल्दी है, आपके पास अगर नहीं है तो रेगुलर के घर में बनी प्योर हल्दी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। सारे चीज़ों को आपको रोज़ वाटर में इसके पेस्ट बना लेनी है और सबसे पहले चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेना है, क्लीन कर लेना है और ये फेस पैक हमें चेहरे पर अप्लाई करना है ट्वेंटी मिनट्स के लिए। ट्वेंटी मिनट्स के बाद हमें इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। गुनगुना पानी भी आप यूज़ कर सकते हैं। जब भी आप फेस वॉश कर लेते हैं तो हमें कोकोनट ऑयल या फिर मॉइस्चराइज़र लगाना है, क्योंकि जैसे भी हम फिटकरी का फेस पैक चेहरे पर अप्लाई करते हैं तो हमारे स्किन में कसाव आता है और इसके कारण स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है। तो इसके लिए लास्ट का जो प्रोसेस है, मतलब कोकोनट ऑयल से हमें मसाज देना है बिल्कुल एक मिनट का, या फिर आप मॉइस्चराइज़र भी हल्के हल्के हाथों से चेहरे पर लगा सकते हैं, थोड़ा सा मसाज दे सकते हैं तो आपकी स्किन बिल्कुल नॉर्मल हो जाती है। लेकिन स्किन को ये टाइट बनाती है और ब्राइट बनाती है। टैनिंग के जो इश्यूज़ होती है उसे क्लियर करने में भी इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। ये जो फिटकरी मैंने आपको कूट कर दिखाई है, पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने लोहे के तवे पर फिटकरी को मेल्ट किया था और उसके बाद इसका पाउडर बनाया था, तो वो भी प्रोसेस आप फॉलो कर सकते हैं, उसके भी काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। वीक में एक दिन अगर आप ये फेस पैक यूज़ करते हैं तो आपके चेहरे पर अगर पिगमेंटेशन के दाग है उसे मिटाने में भी इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, या फिर पिंपल्स के बाद जो हमारे स्किन पर दाग छूट जाते हैं उसे मिटाने में भी ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट देती है। ये स्किन को क्लीन करती है। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहती हूँ कि हम जैसे भी पहले ज़माने में कोई भी वाटर फिल्टर नहीं हुआ करते थे, पहले हम फिटकरी को दो तीन फेर घुमा लेते हैं तो जो भी पानी में गंदगी होती है वो नीचे बैठ जाती थी।
जिस प्रकार से पानी की गंदगी को ये बाहर फेंकती है, उसी प्रकार से हमारे स्किन की गंदगी को रिमूव करने में, डेड स्किन को निकालने में इसके अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। स्किन रिलेटेड कई प्रॉब्लम्स ये सॉल्व करती है। इसके साथ ही सफ़ेद बालों को फिर से काला बनाने में इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। जो फिटकरी होती है उसमें केमिकल कंपाउंड्स पाए जाते हैं, जो कई सारे जो केमिकल युक्त डाई होते हैं उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। तो क्यों ना हम नेचुरल फिटकरी का यूज़ करेंगे तो फिर से सफ़ेद बालों को काला करने में इसके अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। हमें एक स्पून फिटकरी लेना है और उसे कोकोनट ऑयल में अच्छे से पेस्ट बना लेना है और कॉटन बॉल की मदद से हम इसे स्काल्प में लगाते हैं, पूरे बालों में लगा लेते हैं, तो धीरे-धीरे हमारे सफ़ेद बाल फिर से काला होना स्टार्ट हो जाता है। थोड़ा पेशेंस के साथ अगर आप एवरी वीक टू टाइम इसे अप्लाई करेंगे और हाफ आवर के लिए इसे बालों में लगा के रखते हैं, फिर बाद में इसे नॉर्मल पानी से वॉश कर लेते हैं, तो आपके सफ़ेद बाल फिर से काला होना स्टार्ट हो जाता है। ये हमारे ब्यूटी के साथ साथ कई हेल्थ इश्यूज़ को भी सॉल्व करती है, जैसे कि अचानक से रात में हमारे दांतों में दर्द होता है, मसूड़ों में दर्द होता है या फिर आपके मुंह से दुर्गंधी आती है, तो उसे मिटाने के लिए एवरी नाइट आपको पहले ब्रश कर लेना है और उसके बाद एक गिलास पानी में आपको फिटकरी के दो तीन फेर घुमा लेने हैं और इस पानी से अगर आप कुला करते हैं तो तुरंत आपके मुंह से आने वाली दुर्गंधी भी कम हो जाती है। और इसके साथ ही अगर आप इस पानी से कुला करते हैं और दांतों में, मसूड़ों में जो दर्द होता है उसे तुरंत मिटाने में हेल्प करता है, क्योंकि इससे हमारे मसूड़ों में एक कसाव आ जाता है और दर्द कम करने में, सूजन कम करने में अच्छे रिजल्ट देती है। आपको कभी स्किन इन्फेक्शन होता है, जैसे कि दांत खाज खुजली होती है, हम इनर्स पहनते हैं तो वहाँ पर रेडनेस आ जाता है, या फिर पूरे बॉडी में इचिंग की अगर आपको कभी प्रॉब्लम आती है तो बिल्कुल सिंपल उपाय करना है। आपके नहाने के पानी में फिटकरी मिलाकर आपको उससे नहाना है, तो उससे भी कई सारे इश्यूज क्लियर हो जाते हैं स्किन रिलेटेड। इसके साथ ही जहाँ पर आपको दांत खाज खुजली हो रही है तो उसके लिए आपको एक स्पून फिटकरी का पाउडर लेना है और पानी में इसकी एक गाढ़ी सी पेस्ट बना लेनी है और उस जगह पर अगर आप ये एक पैक की तरह लगा लेते हैं तो बिल्कुल तीन दिनों में आपके दांत खाज खुजली में आराम मिल जाता है। स्किन रिलेटेड कोई भी इन्फेक्शन होता है वो तुरंत कम करने में तीन दिनों में ही अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। खांसी की अगर आपको परेशानी आती है तो दो चुटकी फिटकरी का पाउडर लेना है और एक स्पून उसमें शहद ऐड कर देना है और ये पेस्ट अगर आप खा लेते हैं और रात में सोने से पहले ये प्रयोग करते हैं तो तुरंत खांसी में आराम मिल जाता है। जेंट्स लोग जब भी शेविंग करते हैं तो कट लग जाता है, वहाँ पर तुरंत आप फिटकरी को घुमा लेते हैं तो खून आना बंद हो जाता है। इसके साथ ही किसी भी कारण से आपको कट लगता है, खून बह रहा है तो तुरंत आप फिटकरी लगा लेते हैं, गीला करके अच्छे से रगड़ लेना है तो तुरंत खून बहना तो बंद होगा ही। इसके साथ ही जो घाव होता है उसे सुखाने में, उसे जल्द से जल्द भरने में ये फिटकरी जो होती है हेल्प करती है। आपको अगर बवासीर या फिर कब्ज़ की हमेशा शिकायत रहती है तो उसके लिए एक केला लेना है, उसके टुकड़े कर लेने हैं और फिटकरी की पाउडर दो पिंच इसमें ऐड कर देनी है, ज़्यादा नहीं।
और एक स्पून शहद ऐड कर देना है। ये अगर आप एवरी डे सात दिन तक रेगुलर खाते हैं तो इससे आपकी बवासीर, कब्ज़ की शिकायत कम हो जाती है। आपको अगर बार बार पिंपल्स आते हैं या फिर पिंपल्स के बाद दाग छूट जाते हैं तो उसे मिटाने के लिए आपको फिटकरी का पाउडर लेना है और उसकी हल्की सी पेस्ट बना लेनी है। ये पेस्ट आप चेहरे पर जहाँ पर पिंपल्स है या फिर दाग है वहाँ पर एक पैक की तरह लगा लेते हैं और 20 मिनट्स के बाद इसे वॉश कर लेते हैं। कुछ दिनों में ही आपके पिंपल्स के दाग या फिर पिंपल्स मिटाने में आपको इसके अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। टेन रुपीज़ की ये छोटी सी चीज़ हम।